आज हम बनाएंगे कलेजी पोटा की रेसिपी जिन मेरी बेहन बाईयों को पोटा कलेजी पसांद नहीं ये रेसिपी उनके लिए हैं तो चलिए रेसिपी बनाना शुरू करते हैं सबसे पहले हम डेड़ कप आइल गरम करेंगे आइल अच्छे तरीके से गरम हो चुका है अब हम इसमें मीडियम साइज के दो अरद प्याज जाल देंगे प्याज को हमने हलका सा ब्राउन करना है आज की रेसिपी मेरी उन बेहन बाईयों के लिए है जिनको पोटा और कलेजी पसांद नहीं मेरे तरीके से आप लोग इस तरह से पोटा कलेजी बनाकर एक बार खाएंगे यकीन मानें आपका दिल करेगा के हम हर रोज ये रेस्पी बनाकर खाएं बहुत ही मज़दार बनती है आप लोग एक बार जरूर इस तरह से बनाएं और हमारा प्याज जो है वो ब्राउन हो चुका है इस टाइम पर हम इसमें डाल देंगे बड़े साइज के दो अधर टमाटर और चार अधर हरी मिर्चें और तीन चमच अधरक लेस्ट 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 हमने थोड़ा सा ज्यादा डालना है दो चीज़े हैं इस रेसिपी के लिए जो बहुत एहम है एक लेस्ट है और एक चीज़ जो है वो आगे जाकर बताऊंगी और आप लोगों ने वीडियो को मकमल वाज करना है दरम्यान में स्किप नहीं करना और अगर आप लोगों को वीडियो पसंदा आए तो लाइक भी का दीजिएगा अगर हमारे चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब भी का दीजिएगा जब आप लोग खुशू सा कमेंट करते हैं जिकीन माने बहुत ही खुशी होती है और आपका कमेंट पड़के दिल को बहुत तसली हो जाती है आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया हमारा साथ देने के लिए और हम इसको दो मिन्ट के लिए कवर का देंगे ज़र तक जो जाएं जी माशाला आप टमाटर जो है वह हमारा गल चुका है इस टाइम पर हम इसमें मिसाले डालेंगे अ कि एक चमच कुटी हिलाल मेर्च आदा चमच हल्दी का एक चमच पिछी हिलाल मेर्च एक चमच नमका अभी हम इतने ही मिसाले डालेंगे बाकी मिसाले हम बाद में डालेंगे अब हम इसकी दो मिन्ट के लिए बनाई कर लेते हैं जी माशाला दो मिन्ट के लिए हमने अच्छी तरीके से बूल लिया है अब हम इसमें पोटे और कलेजिया डाल देंगे 1,5 kg हमारे पास कोटे ज्लेजिगाँ है कोटे ज्लेजिगाँ डालने के बाद हमने तेज आंच पर तक रीबन इसको तीन मिन्ट के लिए बूनना है जी तीन मिन्ट बूनने के बाद अब हमने जो मसाले बचा के रके थे वो डाल देंगे दो अदद बड़ी इलाची, दो अदद छोटी इलाची, आदा चमच काला जीरा, जिसको हमने रोस्ट कर लिया था, उसे हमने बरीक पीस लिया है, आदा चमच है, ये डालेंगे, और एक चमच खुशक दनिया, और दूसरी चीज जो इस रेसिपी के लिए बहुत ही एहम है, सारे मसाले डालने के बाद हमने इसको अच्छे तरीके से मिक्स का देना है, और स्लो फ्लेम पर तकरीबन आठ मिन्ट के लिए कवर करना है, तक जो पोटे के लिजिए हैं, वो अच्छे से गल जाएं, और इसमें पानी नहीं शामिल करेंगे, क्योंकि जो पोटे हैं, उसने ने एक दो बार चमच लाया था, ताकि ये नीचे ना लगे, देखें माशालला कितनी प्यारी क्लेजी त्यार होगी है, और बहुत ही प्यारी खुश्बू आ रही है इसमें से, अब हम इसे चाका लेते हैं, अच्छे से गल चुका है या नहीं, जी माशालला बहुत ही ये इस टाइम पर हम इसमें सबस धनिया डाल देंगे थोड़ा सा, धनिया डालने के बार हमने इसको एक बार फिर मिक्स का देना है अच्छे से, धनिया डालने से यगीन माने बहुत ही प्यारा सा टेस्ट आ जाता है, धनिया फूप सूर्ती के लिए और जाइके के लिए दोनो आज की रेसिपी कैसी लगी और अब मुझे जाज़े दीजिये मिलते हैं नहीं रेसिपी के साथ अल्ला हाफीज